लोकसभा चुनाव नतीजे आने के ठीक 22 दिन बाद बीजेपी के बिहार प्रभारी विनोद तावड़े ने बिहार सरकार में शामिल बीजेपी के मंत्रियों के साथ ही संगठन पदाधिकारियों के साथ बैठक की। इस बैठक में उन्होंने लोकसभा चुनाव परिणामों की समीक्षा करने के साथ ही मंत्रियों को टास्क भी सौंपा। बीजेपी सूत्रों के मुताबिक इस बैठक में हारे हुए पांच उम्मीदवारों को भी अपना पक्ष रखने के लिए बुलाया गया था, लेकिन इनमें से मात्र दो प्रत्याशी ही बैठक में शामिल हुए। संगठन के कई नेताओं पर भीतरघात करने का आरोप भी इन प्रत्याशियों ने लगाया। बीजेपी की इस बैठक में चुनाव हारने वाले बीजेपी उम्मीदवारों को भी बुलाया गया था, लेकिन ऐसे पांच उम्मीदवारों में केवल बक्सर से चुनाव हारे मिथिलेश तिवारी और सासाराम से हारे शिवेश इस बैठक में मौजूद रहे। इन्हें अपनी बात रखने का मौका दिया गया। इन दोनों उम्मीदवारों ने हार के कारणों से प्रभारी को अवगत कराया। आरा से प्रत्याशी और पूर्व केंद्रीय मंत्री आर के सिंह, औरंगाबाद के पूर्व सांसद सुशील सिंह और पाटलिपुत्र के पूर्व सांसद रामकृपाल यादव इस बैठक में शामिल नहीं हुए। उपस्थित दोनों प्रत्याशियों ने संगठन के कई नेताओं पर भीतरघात का आरोप मढ़ा। हारे हुए प्रत्याशियों से फीडबैक लेने के बाद विनोद तावड़े ने नीतीश सरकार में शामिल बीजेपी कोटे के मंत्रियों की बैठक ली। इस दौरान पांच बिंदुओं पर काम करने का टास्क दिया। हर मंत्री से उनके विभाग के दो दो महत्वपूर्ण योजनाओं के बारे में पूछा गया और उसे बेहतर ढंग से लागू करने का निर्देश दिया गया। इसके साथ ही संगठन से जुड़े पार्टी पदाधिकारियों के साथ समन्वय स्थापित कर शिकायत का समाधान कराने, रोस्टर बनाकर सप्ताह में कम से कम एक दिन जिले का दौरा प्रवास करने और जिलों में पार्टी पदाधिकारियों और प्रशासन के अधिकारियों के साथ बैठक करने का टास्क भी सौंपा गया। पाँच जुलाई को केंद्र सरकार में nda के सभी मंत्रियों के अभिनंदन समारोह में सहभागिता के अतिरिक्त 12 जुलाई को होने वाली पार्टी की बैठक में तैयारी के निर्देश दिए। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर अपना महत्वपूर्ण विचार और सुझाव जरूर दें। धन्यवाद।